mobile का डेटा यूज करके हम laptop में डेटा कैसे ऑन कर सकते हैं, internet यूज कर सकते हैं, इस वीडियो में सीखेंगे। पहले आप अपने mobile का mobile डेटा है उसको ऑन कर दिया। उसके बाद सेकंड स्टेप है mobile का hotspot आप ऑन कर दीजिए। आपके mobile का hotspot ऑन होना चाहिए, डेटा ऑन होना चाहिए। उसके बाद में आप laptop में या Desktop में जाइए, वहाँ पे सर्च करिए। वहाँ पे जो सर्च बार है वहाँ पे आप क्लिक करेंगे, वहाँ पे आप laptop को सर्च करेंगे तो आपके mobile का hotspot का जो नाम रहेगा वहाँ पे सर्च आएगा। जैसे देखिए यहाँ पे सबसे पहले ऊपर हमारा ये नाम आ रहा है, इस नाम को हम यहाँ पे करके कनेक्ट करेंगे। ऑलरेडी ये पहले से कनेक्टेड है इसलिए डायरेक्टली कनेक्ट हो जाएगा, अदरवाइज़ ये वहाँ पे आपको सर्च करेगा और सर्च करने के बाद में आपसे वहाँ पे पासवर्ड पूछेगा। आपको उसका पासवर्ड आपको देना है। वहाँ पे आपके mobile के hotspot का जो पासवर्ड है वो पासवर्ड आपको वहाँ पे इंसर्ट करना है। वो करने के बाद में आपका यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। जैसे देखिए यहाँ पे ये कनेक्टेड बता रहा है, इस तरह से आपका laptop में कनेक्ट हो जाएगा और इसके थ्रू आपका laptop का internet चालू हो गया। आप इसमें ब्राउज़र में जाइए और ब्राउज़र में जाके वहाँ पे चेक कर सकते हैं कि वहाँ पे आपका नेट चालू है या नहीं है। इस तरह से आपके mobile का डेटा यूज करके आप laptop में, Desktop में यूज कर सकते हैं। वहाँ पे आप इजीली इस का यूज कर सकते हैं। आपके mobile का जो स्पीड होगा उसी स्पीड से आपको यहाँ पे ब्राउज़र ओपन करने को मिलेगा या यूट्यूब या जो भी हो, सारे चीज़ें आप यहाँ से ऑपरेट कर सकते हो और जो स्पीड आपके mobile की होगी वही स्पीड आपको मिलेगी। दोस्तों इस तरह से आप अपने mobile के डेटा का यूज करके आप यहाँ पे laptop में या Desktop में अगर आपके पास में है तो इसमें आप कर सकते हो। आप यहाँ पे ऑन करके दे कर सकते हो, यूज कर सकते हो। आपको अलग से internet पैकेज या अलग से वाईफाई लेने की ज़रूरत नहीं है। आप mobile से भी अपना जो internet का ये है डेटा है उसे आप यूज करके आप अपने laptop में यूज कर सकते हो। तुरंत ईजिली कलेक्ट कनेक्ट हो जाता है और इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आता है। दोस्तों आप इस तरह से ईज़िली ज़्यादा से ज़्यादा आपको एक या दो मिनट लगेगा, इसमें आपका डेटा कनेक्ट हो जाएगा, internet चालू हो जाएगा और इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आते हैं ज़्यादा। इसमें सेटिंग्स वगैरह कुछ नहीं। एक बार और देखो, हम यहाँ पे सर्च करके आप बता रहे हैं और जैसे ही आपका ये हो जाएगा आप उसको क्लिक करेंगे और वहाँ पे डिसकनेक्ट भी कर सकते हो। डिसकनेक्ट करेंगे तो आप का ये internet बंद हो जाएगा और आपके जो पासवर्ड है, जो पासवर्ड अगर आ, सर्च करेंगे तो आपके mobile का जो पासवर्ड है वो hotspot या internet का वही आपको यहाँ पे डालना है। तो अदरवाइज़ दूसरा भी कोई आपका मिसयूज नहीं कर सकता है जब तक उसको ये पासवर्ड पता ना हो। इस तरीके से आप अपने mobile का डेटा से यूज करके आप इसमें कर सकते हो दोस्तों। स्पीड भी अच्छी मिलेगी आपको, इसमें कुछ भी प्रॉब्लम्स नहीं होगा, इसलिए आप इसको कनेक्ट सकते हो। और इसमें मल्टीपल डिवाइस भी, भी कनेक्ट कर सकते हो। जैसे आपके पास दो laptop है, तीन laptop है, तो भी आप इस तरीके से यहाँ से कनेक्ट कर सकते हो। और आपका लेकिन स्पीड डिवाइड हो जाएगा, स्पीड बढ़ जाएगा, स्पीड थोड़ा स्लो हो जाएगा आप तीन चार कंप्यूटर अगर कनेक्ट करते हो तो। इस तरीके से आप इसमें इस तरह से आप अपना कनेक्ट कर दीजिए दोस्तों। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको शेयर करिए, लाइक करिए और कुछ कमेंट में आपका कोई कुछ क्वेश्चन है तो आप मुझे लिखिए दीजिए, मैं आपके उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा दोस्तों। Thank you, आपने मेरा ये वीडियो देखा दोस्तों।